खबरों के मुताबिक घरेलू वाहन उद्योग की सेहत बिगड़ने के संकेत मिल रहे हैं और जून में पैसेंजर वाहनों की बिक्री में करीब 18 प्रतिशत की गिरावट देखी गई है, जबकि कारों की बिक्री पर 25 प्रतिशत की गिरावट हुई है और इसे देश में अर्थव्यवस्था की मंदी का संकेत माना जा रहा है। प्रतिनिधि संगठन की ओर से कुछ आंकड़े जारी किए गए हैं। आंकड़ों के अनुसार जून में अभी तक के वाहनों की बिक्री घटी है और घरेलू बाजार में कार की कीमतें सहित सभी वाहनों की बिक्री में भारी संख्या में गिरावट आई है। पिछले महीने दोपहिया वाहनों की बिक्री में 12 प्रतिशत की गिरावट देखी गई और आंकड़ों के मुताबिक जून में वाहनों की बिक्री सत्रह दशमलव चौपन प्रतिशत घटकर दो लाख पच्चीस हज़ार सात सौ बत्तीस यूनिट रह गई है। पिछले साल जून में दो लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ अड़तालीस यात्री वाहन बिके थे और कारों की बिक्री सबसे ज़्यादा चौबीस दशमलव संतानवे फीसदी से घटकर एक लाख उनचालीस हज़ार छः सौ अट्ठाईस यूनिट रह गई है। जून 2018 में एक लाख तिरासी हज़ार आठ सौ पचासी कारें बिकी थी। वाहन कंपनियों के प्रतिनिधि संगठन सियाम के मुताबिक जून में मोटरसाइकिलों की बिक्री नौ दशमलव सत्तावन प्रतिशत से घटकर दस लाख चौरासी हज़ार पाँच सौ अंठानवे रह गई है। जून 2018 में यह आंकड़ा ग्यारह लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ बत्तीस था और दोपहिया वाहनों की बिक्री घटकर सोलह लाख पाँच हज़ार चार सौ सतहत्तर यूनिट रह गई है और जून 2018 में अट्ठारह लाख उनसाठ हज़ार आठ सौ चौरासी दोपहिया वाहनों की बिक्री हुई थी। उद्योग के विशेषज्ञों के मुताबिक सरकार ने वाहन उद्योग के लिए नियम कायदे में तेजी से बदलाव किया है। एस फिफ्टी सिक्स इंजन की अनिवार्यता और इलेक्ट्रॉनिक वाहनों पर विशेष जोर भी इनमें शामिल है और कुल मिलाकर ये बड़े बदलाव के दौर से गुजर रहे हैं। अभी इस बदलाव के लिए कंपनियां तैयार नहीं हैं। बजाज ऑटो के एमडी राजीव बजाज ने इन नीतियों की आलोचना की है और बजाज ऑटो के एमडी राजीव बजाज ने वाहन उद्योग को लेकर सरकार की नीतियों की आलोचना कर निर्मला सीतारमण ने वाहन उद्योग को इलेक्ट्रिक वाहनों पर फोकस करने के लिए कहा था। इस पर बजाज ने कहा कि इलेक्ट्रिक वाहन चरणबद्ध तरीके से अपनाए जा सकते हैं। इंटरनल कंबशन इंजन पूरी तरह बंद करने पर पाबंदी लगाना कोई समाधान नहीं है। जब आप 2.5 करोड़ दोपहिया वाहन और थ्री व्हीलर बना रहे हैं तो ये बदलाव चरणबद्ध तरीके से ही मुमकिन होगा, ये रातों रात नहीं हो सकता है। ये कोई चाय की दुकान नहीं है जिसे एक रात में खोलकर बंद कर दिया जाए। कुल मिलाकर इस तरह से रिवर्स गियर में चल रहे हैं और 25 प्रतिशत तक वाहनों की बिक्री घट गई है, जिससे देश की अर्थव्यवस्था में मंदी की संभावना हो सकती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.